खुल जाएंगे आपके सारे रास्ते, परीक्षा में सिलेक्शन ले तो सही। जीवन में सब होगा हासिल, तू सिलेक्शन की जिद पर अड़ तो सही।
आदित्य क्लासेस एग्जाम गुरु चैनल में आप सबका स्वागत है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का चैप्टर हम लोग का चल रहा था, इसके क्रम में आज हम लोग का चैप्टर रहेगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का। ठीक है, जैसे आपको मालूम होगा पिछले क्लास में हम लोग लिए थे, आपको बताया गया था ये कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को छोटे छोटे चैप्टर में हम लोग करके पढ़ेंगे। गवर्नर जनरल समाप्त हो चुका है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति समाप्त हो चुका है, प्रमुख व्यक्तित्व तो समाप्त हो चुका है और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आज हम लोग समाप्त करने जा रहे हैं। उसी की क्लास आज चलने जा रही है और एक क्लास में ये समाप्त हो जाएगा आपको। ठीक है, तो चलिए आइए शुरू करते हैं हम लोग भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। अब देखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के ये जो है चार अधिवेशन बहुत ही महत्वपूर्ण है जो आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं या किसी परीक्षा में पूछे जाते हैं। वो बिल्कुल आपको रटा होना चाहिए, एक लाइन बाई हर चीज़ रटी होनी चाहिए। बाकी अन्य भी इंपॉर्टेंट है जो इस क्लास में है, ध्यान से देखिएगा। देखिएगा, सबसे पहला अधिवेशन कहाँ हुआ था? पहला अधिवेशन ये मुंबई में हुआ था। यहाँ लिखा हुआ है ये महाराष्ट्र है, आप जानते होंगे। और मुंबई कहाँ हुआ था? महाराष्ट्र में हुआ था। 28 दिसंबर 1885 को हुआ था और इसके अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे। ठीक है, और इनका पूरा नाम क्या है? विमोश चंद्र बनर्जी। ठीक है, दूसरा अधिवेशन, ऐसे हम एक तीर लेकर चलते हैं। दूसरा अधिवेशन यहाँ होता है जो है कलकत्ता में, पश्चिम बंगाल, 1886 में होता है, याद रखिएगा। और इसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी होते हैं। तीसरा अधिवेशन आप देखेंगे यहाँ होता है मद्रास में, और मद्रास 1887 में बदरुद्दीन तैयब होते हैं इसके अध्यक्ष, और प्रथम ये मुस्लिम अध्यक्ष भी होते हैं। पुनः चौथा अधिवेशन हो जाता है आपका जो है इलाहाबाद में 1888 में, अध्यक्ष जॉर्ज यूले होते हैं, और ये चौथा अधिवेशन। और पांचवा पुनः कहाँ है आपका? मुंबई में हो जाता है। चार मेरे हिसाब से, अनुभव के हिसाब से चार बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। अभी तक के वनडे एग्जामिनेशन के सालवेड़ मैंने देखा, चार से बहुत अच्छे प्रश्न आते हैं और आप एकदम रट जाइएगा, मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, आइए देखते हैं और भी महत्वपूर्ण तथ्य इसके विषय में, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के महत्वपूर्ण तथ्यों के विषय में। पहला पॉइंट आप देखेंगे कि भारतीय राष्ट्रीय संघ का प्रथम सम्मेलन होने वाला था पूना में, याद रखिएगा कहाँ होने वाला था? पूना में, महाराष्ट्र में। लेकिन पूना में प्लेग फैलने के कारण ये पूना में न होकर बम्बई में हो गया। बम्बई पहले नाम था, मुंबई हो गया। जैसे आप जानते होंगे चेन मद्रास का नाम अब चेन्नई हो गया, तो जो नाम पहले का था वही हम लोग रखेंगे। यानी कि भारतीय राष्ट्रीय संघ का प्रथम सम्मेलन होने वाला था कहाँ? पूना में। और लेकिन प्लेग फैलने के कारण पूना में न होकर कहाँ हुआ? बम्बई में। ठीक है, इस सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय संघ के नाम बदलकर, यानी जो नाम था भारतीय राष्ट्रीय संघ, समझिएगा इसको, यह आता है प्रश्न, भारतीय राष्ट्रीय संघ नाम था, इसमें संघ जुड़ा हुआ है।
नाम बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रख दिया गया, ठीक है। यानी भारतीय राष्ट्रीय संघ नाम न रखकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रख दिया। और किसने रखा? दादा भाई नौरोजी। आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि दादा भाई नौरोजी की पुस्तक का नाम क्या था, क्या नाम था उनकी पुस्तक का, और कौन सा सिद्धांत वो दिए थे, उनको कौन सी उपाधि दी गई है, इसकी पिछले क्लास में मैं पढ़ा चुका हूँ। आपको कमेंट बॉक्स में देना चाहिए आंसर। और मैं कहूँ या ना कहूँ, जरूर आप लोग जो है इस कोई भी वीडियो में चलाता हूँ उसमें जरूर लिख दिया करिए इस बार इंटरव्यू पार, और मैं उसको जरूर देखता हूँ। लाइक सब्सक्राइब शेयर भी कर दीजिए, पॉसिबल हो तो, अच्छा लग रहा हो तो। संघ के कांग्रेस का नाम किसने बदला? दादा भाई नौरोजी के कहने पर रखा गया था। पुनः देखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज बंबई में हुआ था। ये आपको नाम याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना। ये आप देखेंगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना सीधे सीधे याद रखिएगा, रिपीटेड है यहाँ पे। वर्ष कब हुआ? 28 दिसंबर 1885। यही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो आप देखते होंगे, ठीक है, पंजा है इसका। उसके बाद स्थान कहाँ, सीधे आप याद रखें क्या, मुंबई, बंबई स्थान। संस्थापक कौन थे? ए ओ ह्यूम थे, याद रखिएगा। इनका, इनके जीवनीकार, इनके जीवन पर किसने पुस्तक लिखा? तो विलियम वेडनबर्ग ने लिखा था। ये भी नाम एग्जाम में आता है। प्रथम अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी थे, ठीक है। अब हम लोग आते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य जो अक्सर एग्जाम में आते हैं और किसी भी एग्जाम में आप देखेंगे तो ये रहते हैं, ठीक है। तो उसको देखा जाए, भारत के सबसे लोकप्रिय गवर्नर रिपन, ठीक है, सबसे लोकप्रिय गवर्नर रिपन, यह बात किसने कहा? तो गोपाल कृष्ण गोखले ने कहा, याद रखिएगा। और गोपाल कृष्ण गोखले कौन थे? महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे, ठीक है। भारत, दूसरा पॉइंट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत के गवर्नर जनरल डफरिन थे, याद रखिएगा। आपको बताया भी था मैंने क्लास में, और आप लोग भी लॉर्ड इन लोग को मत बोला करिएगा, लॉर्ड ये लोग भगवान नहीं है, ठीक है। और ये पूरा इतिहास जब पढ़िएगा तो आपको मालूम होगा, कुछ तो अच्छे काम करते हैं, कुछ कैसे काम किए थे, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे गोपाल कृष्ण गोखले का कथन था कि कांग्रेस की स्थापना कोई, ये प्रश्न आ सकता है क्या कि किसका कथन था? तो गोपाल कृष्ण गोखले का कथन था। क्या कथन था? कि कांग्रेस की स्थापना कोई भारतीय कर ही नहीं सकता। कथन भी पूछता है, एक दे देगा स्टेटमेंट, बताइए स्टेटमेंट किसका है, और चार उसमें ऑप्शन दे देगा, ठीक है। एक दो बार पढ़े रहेंगे तो अपने आप सही हो जाएगा। हमेशा याद रखिएगा, एग्जाम की तैयारी एग्जाम के समय नहीं होती है, एग्जाम से पहले होती है। याद रखिएगा, जो बच्चे एग्जाम डेट घोषित होने से पहले लगे रहते हैं वही उसमें जो है अधिकतर सफलता प्राप्त करते हैं। सर्वप्रथम कांग्रेस की जानकारी द हिंदू, याद रखिएगा अभी भी चलता है। सर्वप्रथम कांग्रेस की जानकारी द हिंदू समाचार पत्र में मिलता है, जिसके संपादक वी राघवाचारी थे। इंपॉर्टेंट है। भारतीय असंतोष को समझने वाला, भारतीय सीधे ऐसे प्रश्न आया हुआ है, भारतीय असंतोष को समझने वाला प्रथम अंग्रेज ए ओ ह्यूम थे, ठीक है। ए ओ ह्यूम ने दो सिद्धांत दिए। पहला दिया था क्या? सेफ्टी वाल का सिद्धांत। आपके एग्जाम में पूछेगा सेफ्टी वाल का सिद्धांत किसने दिया, क्या ऑप्शन लगाएंगे आप? ए ओ ह्यूम ने दिया। और दूसरा सिद्धांत क्या दिया था?
विद्युत प्रतिरोध सिद्धांत या तड़ित चालक का सिद्धांत दिया था। याद रखिएगा, विद्युत प्रतिरोध का सिद्धांत या तड़ित चालक का सिद्धांत या सेफ्टी वाल का सिद्धांत किसने दिया था? एओ ह्यूम ने दिया था। एओ ह्यूम कौन थे? ठीक है, जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन थे, आप कमेंट बताइए। ठीक है, अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी और संस्थापक थे ये। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य दूसरा पॉइंट है, दादा भाई नौरोजी का कथन था कि राजा जनता के लिए बने हैं, जनता राजा के लिए। ये भी याद रखिएगा, पूछ सकता है राजा जनता के लिए बने हैं, जनता राजा के लिए किसने कहा था? तो दादा भाई नौरोजी ने कहा था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चौथे अधिवेशन को अंग्रेज सरकार ने असफल बनाने का प्रयास किया। ये भी प्रश्न आता है कि जो किस अधिवेशन को इन्होंने जो है सीधे जो है असफल बनाने का प्रयास किया। और छोटी छोटी बातें यहाँ हम नहीं बता सकते हैं, ऐसे समझिए उन्होंने बिल्कुल असफल करने का पूरा प्रयास किया। तो कौन सा अधिवेशन होगा? चौथा अधिवेशन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे कम उम्र के और सबसे अधिक दिनों तक अध्यक्ष कौन थे? अबुल कलाम आजाद थे। याद रखिएगा, एक तो सबसे कम उम्र के थे और सबसे अधिक दिनों तक, सबसे अधिक दिनों तक क्यों रह गए कि जब ये अध्यक्ष थे तो उसी समय द्वितीय विश्व युद्ध चालू हो गया, और जब कोई विश्व युद्ध चालू होता है या युद्ध चालू होता है तो कुछ परिस्थितियां बदली नहीं जाती हैं, तो इसी में जो है ये सबसे अधिक दिनों तक रह गए। सबसे कम उम्र के भी कौन है? अबुल कलाम आजाद। याद रखिएगा, आपको बताए थे, कमेंट बॉक्स में बताइए अल हिलाल वल हिलाल किसकी पत्रिका है, और जो है ये भी बताइए कि देवबंद स्कूल से कौन पढ़ा था, ये आपको बताना है। उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस आज़ादी के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे, याद रखिएगा। और देश की आज़ादी के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन होते हैं? सी राजगोपालचारी, भारतीय, याद रखिएगा। और उस तरह अंग्रेज पूछेगा तो माउंटबेटन आप लगाइएगा, ठीक है। यहाँ पूछा जा रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जब देश आजाद हुआ उस समय अध्यक्ष कौन थे, तो याद रखिएगा और आजादी के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पांचवा अधिवेशन मुंबई में 1989 को होता है, जिसके अध्यक्ष विलियम वेडरबर्न होते हैं। उसके बाद इस पांचवें अधिवेशन में निर्णय लिया जाता है कि एक भारतीय प्रतिनिधि मंडल इंग्लैंड में भेजा जाएगा। किसमें? पांचवें अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। पहला अधिवेशन के विषय में जानिएगा महत्वपूर्ण जो आ सकता है। और प्रथम अधिवेशन कहाँ अभी देखे होंगे आप, मुंबई महाराष्ट्र में, कब? 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को। प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी होते हैं, बिमलेश्वर बनर्जी। इस अधिवेशन में बंबई में ये पूछा हुआ पॉइंट है, बंबई में कितने प्रतिनिधि, जब प्रथम अधिवेशन हुआ था तो कुल कितने प्रतिनिधि आए थे? तो बहत्तर प्रतिनिधि आए थे। सबसे अधिक कहाँ से आए थे? तो सबसे अधिक बंबई से आए थे, याद रखिएगा, अड़तीस प्रतिनिधि। उसके बाद कहाँ से आए थे? उसके बाद मद्रास से आए थे, कितने आए थे? इक्कीस प्रतिनिधि। उसके फिर पूछता है क्या कि उत्तर प्रदेश से कितने आए थे? तो उत्तर प्रदेश का उस समय क्या नाम था? यूनाइटेड प्रोविंस, याद रखिएगा। तो उसमें संयुक्त प्रांत कहा जाता था उत्तर प्रदेश को, तो सौ से संयुक्त सौ से सात, याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश से कितने लोग आए थे? उत्तर प्रदेश या उस समय संयुक्त नाम प्रांत नाम था तो उसके सात लोग आए थे उत्तर प्रदेश से। या तीन चीज आप जानेंगे। पूछेगा कि प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधि आए थे? तो बहत्तर आए थे। सबसे अधिक कहाँ से आए थे? तो मुंबई से आए थे। मुंबई से आए थे कितने? अड़तीस आए थे।
इस बुक में एक से छः यूनिट तक के सिलेबस के अनुसार प्रश्नों का समावेश है। चार बुक में अस्सी मॉडल पेपर हैं, एक मॉडल पेपर में तीस प्रश्न है, जिसमें आज तक के करंट अफेयर से लेकर सभी एक से छः यूनिट के प्रश्न को अपडेटेड कर दिया गया है। सभी प्रश्नों का यूट्यूब पर व्याख्या सहित रिकॉर्डेड क्लास आप देख सकते हैं। कुल चार बुक और एक ओएमआर की बुक यानी पाँच बुक सेट और डिलीवरी चार्ज लेकर कुल नौ सौ छब्बीस रुपये एम आर पी बनती है। परंतु अभी ऑफर में और सभी वर्गों के छात्र छात्राओं को ध्यान में रखकर अमेजन के माध्यम से यह मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में आपके घर तक पहुंच जाएगा। कोई अतिरिक्त चार्ज नहीं देना होगा, जो एक सीमित समय के लिए है, जो मार्केट का सबसे अच्छा और सबसे सस्ता बुक है। हिंदी प्रश्न के आगे अंग्रेजी में प्रश्न दिए हैं ताकि कठिन शब्दावली को समझने में आसानी हो। पुस्तक बाइलिंगुअल है। चारों बुक में assistant professor के एग्जाम की दृष्टि से चुनिंदा प्रश्नों को ही समावेश किया गया है। बुक में अपने बारह वर्षों के प्रतियोगी परीक्षा पढ़ाने के अनुभव के आधार पर प्रश्न के साथ ऑप्शन का भी डिटेल व्याख्या यूट्यूब चैनल पर आपको मिल जाएगा। बुक के सभी प्रश्न आपकी तैयारी में रामबाण की तरह कार्य करेगा। जो छात्र छात्राएं टेस्ट कोर्स को परचेज कर चुके हैं या जो नहीं किए हैं, उन्हें भी यह बुक हार्ड कॉपी के रूप में ले लेना चाहिए। अनुभवी टीम द्वारा uphesc का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है जीके जीएस पेपर के लिए, जो सिक्स यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने जीके जीएस के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर सौ से अधिक हैं और सभी यूनिट के पीडीएफ नोट्स हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक साल्वर्ड पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं।
उसके बाद कहाँ से? मद्रास से आए थे। उत्तर प्रदेश या संयुक्त प्रांत से कितने आए थे? तो सात आए थे, याद आप रखिएगा। बाकी यहाँ पॉइंट और भी दे रखे हैं हम कि पंजाब से तीन, बंगाल से तीन प्रतिनिधि आए थे, आप याद रखिएगा। द्वितीय अधिवेशन में क्या पूछता है, बस याद रखिएगा, सीधे ऐसे जब पचासी में इसकी स्थापना हुआ तो अगला कब हुआ? एक साल बाद, उसका अगला एक साल बाद, उसका अगला एक साल बाद, ऐसे याद कर लेंगे, ठीक है। तो उसके यहाँ देखेंगे दूसरी की बात हो रही है तो पचासी के बाद छियासी आ जाएगा, कहाँ? कलकत्ता में, आपको चित्र के माध्यम से मैंने दिखाया। और अध्यक्ष कौन होते हैं? दादा भाई नौरोजी। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम पारसी अध्यक्ष पूछेगा तो क्या आप लगाएंगे? दादा भाई नौरोजी, ठीक है। तीसरा अधिवेशन के विषय में क्या पूछ सकता है आपके एग्जाम में, देखिएगा। तीसरा अधिवेशन मद्रास में होता है अठारह सौ सतासी में, और अध्यक्ष कौन होते हैं? बदरुद्दीन तैयब जी। ये प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष होते हैं, याद रखिएगा। तीसरे अधिवेशन की निम्नलिखित विशेषता है, तीसरे अधिवेशन के से पॉइंट पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है देखिएगा कि तीसरे अधिवेशन में के बाद अंग्रेज सरकार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विरोध में आ गए।
अब जो है सपोर्ट कर रहा था। अभी तो पहले दूसरे अधिवेशन में वो सपोर्ट कर रहे थे। और ये इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना क्यों किया? इसलिए कि कोई भी गतिविधि होती रहेगी तो हम लोग को मालूम चलेगा। और अठारह जैसी घटना दोबारा भारत में ऐसा न हो, क्योंकि आप जानते हैं कुछ भी घटना जनता के बीच में होता है तो कुर्सी बड़े बड़े अधिकारियों को खिलने लगती है। तो उन्होंने क्या किया, इसकी स्थापना कराया और इसमें थे, यानी दो अधिवेशन में लोग थे खुल के, अंग्रेजी में भाषण होता था। तीसरे में क्या हुआ, ये लोग जो है अंग्रेज सरकार इसी के विरोध में आ गए। क्यों विरोध में आ गए? पहला कारण देखिएगा क्या था कि तीसरे अधिवेशन में पहली बार अंग्रेज सरकार की सार्वजनिक रूप से आलोचना हुआ। जो जो इनकी कमियां थीं उस कमियों से इन लोग का आलोचना हुआ। दूसरा देखिएगा, इस अधिवेशन में अंग्रेजी में न, न देखिए, जैसे अंग्रेजी में नहीं बल्कि क्षेत्रीय भाषा में इस अधिवेशन में चर्चा हुआ। किस भाषा में? क्षेत्रीय भाषा में, ये याद रखिएगा। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इस तीसरे अधिवेशन में जनता ने क्या किया, चंदा लेकर, चंदा लेकर एक दूसरे से हेल्प किया। अब अंग्रेज विरोध में आ जाते हैं तीसरे से। अब देखिए चौथे में क्या होता है। चौथे में क्या होता है, चौथे अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चौथे अधिवेशन में क्या होता है कि चौथा अधिवेशन के अध्यक्ष जॉर्ज यूले होते हैं और ये अधिवेशन के जो है इलाहाबाद में होता है, अठारह सौ अट्ठासी में होता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की इस चौथे अधिवेशन में कांग्रेस को समर्थन मिलता है। अब देखिए अब क्या होता है, जब अंग्रेज सरकार जब इसके विरोध में आ जाता है तो समर्थन देते हैं लोग। कौन देते हैं? सर सैयद अहमद खां देते हैं, जिनका नाम और भी लोग देते हैं। उसके बाद बनारस के राजा रहते हैं वो देते हैं, दरभंगा के राजा रहते हैं वो देते हैं। कैसे देते हैं लोग, आइए देखा जाए इसमें। अब सर सैयद अहमद खां क्या करते हैं कि अठारह सौ अट्ठासी में इंडियन पैट्रियाटिक एसोसिएशन, अब पूछता है एग्जाम में क्या कि इंडियन पैट्रियाटिक एसोसिएशन की स्थापना किसने किया था, अब क्या लगाएंगे, सर सैयद अहमद खां। इन्हीं का कथन था कि हिंदू और मुस्लिम भारत माता की दो सुंदर सुंदर आंखें हैं, याद रखिएगा, ठीक है। और इसकी स्थापना कब हुआ, अट्ठासी में हुआ और इसी के माध्यम से समर्थन किया था। उसके बाद वाराणसी के तत्कालीन राजा शिव प्रसाद, इनको याद रखिएगा सितारे हिंद कहा जाता है, इन्होंने समर्थन किया था। सितारे हिंद याद रखिएगा। तोता हिंद किसे कहते हैं, अमीर खुसरो को। और सितारे हिंद याद रखिएगा बनारस के राजा शिव प्रसाद को। अमीर खुसरो को क्या बोलते हैं, तोता हिंद, ठीक है। और तराना हिंद किसे कहते हैं, तराना हिंद मिर्जा गालिब को कहा जाता है। अमीर खुसरो खड़ी बोली के जनक थे, तबला के जनक हैं, सितार के जनक हैं, मुकरी के जनक हैं और भारत में हिंदू मुस्लिम संस्कृति को मिलाने वाले कवि हैं। अलाउद्दीन खिलजी के दरबारी कवि थे, निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे अमीर खुसरो, याद रखिएगा। आगे देखते हैं हम लोग। अब दरभंगा बिहार के शासक ने लौथर, लौथर काउंसिल एक क्षेत्र था, जगह था, उसको खरीद कर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को दे दिया, जिसका वर्तमान में नाम दरभंगा कॉलोनी है, जो इलाहाबाद में, ठीक है। अब देखिएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के महत्वपूर्ण अधिवेशन, इससे भी बीच बीच में आता रहता है कि मिलान करिए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन अधिवेशन कब हुआ, तो मिलान करना रहेगा, उसको आप देखेंगे, ठीक है।
अठारह में ये तो रिपीट अभी हुआ है, मुंबई में डब्ल्यू सी बनर्जी अध्यक्ष थे। विशेषता क्या था कि बहत्तर प्रतिनिधि महासचिव एवं थे, बहत्तर प्रतिनिधि इसमें आए थे, याद रखिएगा, प्रथम महा एवं थे। छियासी कहाँ में हुआ? कलकत्ता में। अध्यक्ष कौन थे? दादा भाई नौरोजी। और क्या विशेषता थी? अट्ठासी विशेषता इसकी है कि दादा भाई नौरोजी छियासी में, तिरानवे में और छह में अध्यक्ष बने थे, याद रखिएगा। सतासी कहाँ हुआ था? मद्रास में। और तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी अध्यक्ष थे और ये प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष। देखिएगा, इंपॉर्टेंट है, आपको देखते ही याद हो जाएगा, मुझे याद है और मालूम है। अट्ठारह सौ अट्ठासी में क्या हुआ था? इलाहाबाद में हुआ था, अध्यक्ष जॉर्ज यूले थे और विशेषता क्या था? प्रथम अध्यक्ष, प्रथम अंग्रेज कौन? जॉर्ज यूले बने थे। अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता में हुआ और रहमतुल्लाह सयानी इसके अध्यक्ष बने थे। और यहाँ आप देख रहे होंगे अट्ठासी के बाद सीधे मैंने छियानवे ला दिया, क्योंकि जो है ये पूछता है कलकत्ता अधिवेशन और अध्यक्ष कौन थे? रहमतुल्लाह सयानी थे। और प्रथम बार वंदे मातरम गाया गया, याद रखिएगा। 1905 आ गए सीधे। 1905 कहाँ हुआ? वाराणसी में। अध्यक्ष कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। और स्वदेशी की मांग किया गया, ठीक है। नेक्स्ट आप देखेंगे उन्नीस सौ उन्नीस सौ छह में कहाँ होता है? कलकत्ता में। अध्यक्ष नौरोजी होते हैं और विशेषता क्या था? स्वराज शब्द का जो है शब्द का प्रयोग किया गया, ठीक है। 1907 में सूरत में और अध्यक्ष रास बिहारी बोस और कांग्रेस का यहीं से विभाजन हो जाता है, कांग्रेस नरम दल और गरम दल में हो। आगे जब अभी आपको आंदोलन डिटेल हम पढ़ाएंगे तो वहां इसकी चर्चा करेंगे, यहाँ बताने की आवश्यकता नहीं है, आगे वाली क्लासेस सब आएगी, ठीक है। वीडियो कैसा लगता है आप लोग फीडबैक कभी-कभी जरूर दे दिया करिए, ठीक है, ताकि टीम को मुझे मोटिवेशन मिले और जो कंटिन्यू वीडियो चल रहा है वैसे चलता रहे। बाकी जो लोग परचेज कर चुके हैं, आपको बताया गया था कि व्हाट्सएप ग्रुप बनाया जा रहा है, अपना नाम उस पर मैसेज कर दीजिए, नाम सेव हो जाए आपका ग्रुप में, ताकि जब भी आपको कुछ जो है मैसेज करेंगे तो उसका जवाब मिल जाएगा और आपको एक ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा, ठीक है। आते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो को लाइक ना किया कर लीजिए। ग्यारह में याद रखिएगा कलकत्ता में अधिवेशन होता है और विशन नारायण धर होते हैं, ये नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि राष्ट्रगान प्रथम बार गाया गया, पूछा हुआ है राष्ट्रगान कब गाया प्रथम बार? ग्यारह में कलकत्ता अधिवेशन में, और अध्यक्ष कौन होते हैं? विशन नारायण धर। उसके बाद उन्नीस सौ सोलह में कहाँ होता है? लखनऊ अधिवेशन होता है, अंबिका चरण मजुमदार होते हैं। आप जानते हैं लखनऊ वाला फेमस है लखनऊ समझौता, और विशेषता क्या है कि कांग्रेस लिंग का समझौता होता है। उसके बाद उन्नीस सौ सत्रह में आस्थान कहाँ? कलकत्ता में होता है और अध्यक्ष एनी बेसेंट होते हैं और प्रथम महिला अध्यक्ष, प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष नहीं, प्रथम महिला अध्यक्ष का नाम होता है। उन्नीस सौ बीस में देखेंगे आप कलकत्ता में, और अध्यक्ष लाला लाजपत राय होते हैं और जो है असहयोग आंदोलन ये पारित नहीं हो पाता है, ठीक है, पारित नहीं हो पाता है। और बाल गंगाधर तिलक आप जानते होंगे, जैसे घोषणा होता है कि लाला लाजपत राय होंगे और उसी दिन जो है, जिस दिन घोषणा होता है सुबह जो है उनकी मृत्यु हो जाती है। ये भी कहा जाता है कि कौन लाख चाह के भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष नहीं बने तो तिलक नहीं बने, ठीक है, पिछले क्लास में बताया गया था। 1920 में नागपुर में होता है और वी राघवाचार्य अध्यक्ष होते हैं, असहयोग आंदोलन ये पारित हो जाता है, ठीक है। अब देखिएगा इसमें अधिवेशन 1924 का, और कहाँ होता है? बेलगांव में। बेलगांव कहाँ है? कर्नाटक में। अध्यक्ष गांधी जी होते हैं और विशेषता मात्र एक बार गांधी जी बने थे, ये इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में, ये वनडे वाले एग्जाम में अक्सर आता है, ठीक है। क्या आता है कि एक बार महात्मा गांधी बने थे और कब बने थे? 1924 में, और कहाँ पे? बेलगांव कर्नाटक में, ठीक है। उसके बाद 1925 का अधिवेशन कहाँ होता है? कानपुर में। अध्यक्ष सरोजिनी नायडू और प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष बनी थी, याद रखिएगा सरोजिनी नायडू, और 1925 कानपुर में। आप जानते होंगे सरोजिनी नायडू को कौन सी उपाधि दी गई है? उत्तर प्रदेश और भारत की प्रथम महिला राज्यपाल है, ठीक है। भारत कोकिला के नाम से सरोजिनी नायडू को जाना जाता है। और स्वर कोकिला किसे कहते हैं? लता, स्वर्गीय लता मंगेशकर को कहा जाता है। उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन देखेंगे आप कहाँ? लाहौर में, और अध्यक्ष पंडित नेहरू होते हैं। विशेषता क्या है? पूर्ण स्वराज और 26 जनवरी 1930 को मांग किया गया। उन्नीस सौ इकतीस में कराची अधिवेशन होता है, वल्लभ भाई पटेल होते हैं, मूल अधिकार प्राप्त होता है, गांधी जी मर सकता है, गांधीवाद नहीं, याद रखिएगा। उसके बाद उन्नीस सौ सैंतीस में फैजाबाद और पंडित नेहरू अध्यक्ष होते हैं और प्रथम बार गांव में होता है, कहाँ? फैजापुर में उन्नीस सौ सैंतीस में, ठीक है। तो इसी के साथ ही ये क्लास आज यहाँ समाप्त किया जाता है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग मिलते हैं। वीडियो कैसा लगा फीडबैक जरूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।
इस बुक में एक से छः यूनिट तक के सिलेबस के अनुसार प्रश्नों का समावेश है। चार बुक में अस्सी मॉडल पेपर हैं, एक मॉडल पेपर में तीस प्रश्न है, जिसमें आज तक के करंट अफेयर से लेकर सभी एक से छः यूनिट के प्रश्न को अपडेटेड कर दिया गया है। सभी प्रश्नों का यूट्यूब पर व्याख्या सहित रिकॉर्डेड क्लास आप देख सकते हैं। कुल चार बुक और एक ओएमआर के बुक यानी पाँच बुक सेट और डिलीवरी चार्ज लेकर कुल नौ सौ छब्बीस रुपये एम आर पी बनती है। परंतु अभी ऑफर में और सभी वर्गों के छात्र छात्राओं को ध्यान में रखकर अमेजन के माध्यम से यह मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में आपके घर तक पहुंच जाएगा। कोई अतिरिक्त चार्ज नहीं देना होगा, जो एक सीमित समय के लिए है, जो मार्केट का सबसे अच्छा और सबसे सस्ता बुक है। हिंदी प्रश्न के आगे अंग्रेजी में प्रश्न दिए हैं ताकि कठिन शब्दावली को समझने में आसानी हो। पुस्तक बाइलिंगुअल है। चारों बुक में assistant professor के एग्जाम की दृष्टि से चुनिंदा प्रश्नों को ही समावेश किया गया है। बुक में अपने बारह वर्षों के प्रतियोगी परीक्षा पढ़ाने के अनुभव के आधार पर प्रश्न के साथ ऑप्शन का भी डिटेल व्याख्या यूट्यूब चैनल पर आपको मिल जाएगा। बुक के सभी प्रश्न आपकी तैयारी में रामबाण की तरह कार्य करेगा। जो छात्र छात्राएं टेस्ट कोर्स को परचेज कर चुके हैं या जो नहीं किए हैं, उन्हें भी यह बुक हार्ड कॉपी के रूप में ले लेना चाहिए।
अनुभवी टीम द्वारा uphesc का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है जीके जीएस पेपर के लिए, जो सिक्स यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने जीके जीएस के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर, सौ से अधिक हैं, और सभी यूनिट के पीडीएफ नोट्स हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक साल्वर्ड पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं।